अस्सलाम वालेकुम गाइस तो इस वीडियो में हम अनबॉक्स और रिव्यू करेंगे सैमसंग के A25 5G का। तो ये है बॉक्स सैमसंग के A25 5G का और पहले हम करेंगे इस फ़ोन को अनबॉक्स। तो इस फ़ोन में हमें सबसे पहले मिल जाती है एक प्लास्टिक की शीट और इस प्लास्टिक की शीट को हम सबसे पहले उतारते हैं। तो शीट उतार के हमें सबसे पहले इसमें मिलता है एक वेरिफिकेशन कार्ड। आप कोई भी फ़ोन अनबॉक्स करते हो उसमें से आपको ये कार्ड लाजमी मिलता है। इस पे लिखा होता है कि आप इस फ़ोन का I M E I number इस नंबर पे भेज कर चेक कर सकते हैं कि क्या ये फ़ोन पी टी ए से तस्दीक शुदा है या नहीं है। तो यहाँ पे हमें मिल जाती है इस फ़ोन की सील और इस फ़ोन को हम खोलते हैं। तो अब हम इस फ़ोन को बाहर निकालते हैं। तो ऊपर हमें सबसे पहले एक बॉक्स मिलता है। इस बॉक्स के अंदर चार्जिंग केबल होती है और उसके बाद हमारे पास आता है फ़ोन। तो ये आ गया फ़ोन। तो इस फ़ोन पे हमें मिल जाता है एक रैपर और इस रैपर को हम उतारते हैं यहाँ से। तो ये फ़ोन है लाइट ब्लू कलर में। अब हम चेक कर लेते हैं इस बॉक्स में हमें और क्या मिलता है। एक हमें सिम इंजेक्टर मिलता है और उसके बाद इसमें हमें एक केबल मिलती है। तो इसको खोल के हम देखते हैं। तो ये रही एक टाइप सी की केबल जो कि 25 वाट की है और उसके बाद हमें कुछ इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं जो कि कोई भी नहीं पढ़ता और इसके अलावा इसके इसके अंदर और कुछ भी नहीं है। तो अब हम करते हैं फ़ोन को पावर ऑन। तो अब हम बात करेंगे इस फ़ोन के डिज़ाइन की। तो इसकी जो बैक है ये प्लास्टिक में है और इसका फ्रेम भी हमें प्लास्टिक में मिलता है और बैक के ऊपर आपको एक डिज़ाइन देखने को मिलता है और इस डिज़ाइन की वजह से ये थोड़ा डिफरेंट है सैमसंग के ए फिफ्टीन से। उसमें हमें ये डिज़ाइन देखने को नहीं मिलता और इस डिज़ाइन की वजह से ये इतना ज़्यादा शाइन नहीं करता जितना ज़्यादा ए फिफ्टीन करता है। वो ज़्यादा शाइन करता है क्योंकि उसमें ये डिज़ाइन नहीं मिलता, वो डिज़ाइन के बगैर है। और इसके अलावा राइट साइड पे हमें इसका पावर बटन मिलता है जिसके अंदर आपको फिंगर स्कैनर भी मिल जाएगा और उसके साथ हमें वॉल्यूम बटन्स भी मिलते हैं। और इसके अंदर ये कर्व इन्होंने फिर से ऐड किया है जैसे इन्होंने सैमसंग के फिफ्टीन में ऐड किया था। हालांकि ये कर्व थोड़ा इरिटेट करता है इस्तेमाल करते हुए। वेल उन्होंने कुछ तो चेंज करना था डिज़ाइन में तो इन्होंने ये चेंज किया। और नीचे वाली साइड पे हमें इसका हेडफोन जैक मिलता है। हैंड्स फ्री आपको बॉक्स में नहीं मिलेंगी, लेकिन इसके साथ हेडफोन जैक है कि आप कोई भी नॉर्मल हैंड्स फ्री लगाकर इससे इस्तेमाल कर सकते हो। साथ हमें एक छोटा सा माइक मिलता है, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट मिलती है। ये 2.0 है। 2.0 पोर्ट काफ़ी ओल्ड टेक्नोलॉजी हो चुकी है, इन्हें चाहिए था कि इसमें कम से कम ये 3.0 पोर्ट ऐड करते। उसके बाद हमें इसके स्पीकर मिलते हैं देखने को नीचे वाली साइड पे और लेफ़्ट साइड पे हमें इसकी मिलती है सिम जैकेट और इसकी जो सिम जैकेट है ये शेयर्ड सिम जैकेट है। इसके अंदर या तो आप दो सिम्स डाल सकते हो या एक सिम या एक एसडी कार्ड डाल सकते हो। तो जो इसका डिस्प्ले साइज़ है वो है 6.5 इंचेस। इसके बेजल इन्होंने थोड़े से बड़े रखे हैं, इसकी ये वजह है क्योंकि इसका साइज़ थोड़ा बड़ा रखना चाहते थे। 120 हर्ट्ज़ इसका डिस्प्ले है और 120 हर्ट्ज़ अच्छा डिस्प्ले है, इस पर मैं इन्हें क्रेडिट दूंगा। और इसके अलावा हमें इसमें एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है। एमोलेड डिस्प्ले एक अच्छी टेक्नोलॉजी है और अच्छी बात है कि इन्होंने सैमसंग के a25 में ये डिस्प्ले ऐड किया, नहीं तो जो ए फिफ्टीन था उसके अंदर हमें एमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलता। उसके बाद इसकी जो डिस्प्ले की रेजोल्यूशन है ये है ten eighty by twenty two forty और ten eighty by twenty two forty resolution यहाँ पे मैं इसे क्रेडिट नहीं दूंगा, इन्हें चाहिए था कि इससे ज़्यादा हाई रेजोल्यूशन ऐड करते। दूसरी चीज़ जो मैं इसको क्रेडिट दूंगा वो ये है कि इसमें वन थाउजेंड निट्स इसकी ब्राइटनेस है। मैक्सिमम आप वन थाउजेंड निट्स तक इसकी ब्राइटनेस इस्तेमाल कर सकते हो, जो कि धूप में आपको बहुत अच्छा डिस्प्ले रिजल्ट इसका देखने को मिलेगा। अगर आप सनलाइट के अंदर इसे इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको इसका डिस्प्ले देखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब हम बात करते हैं इसके प्रोसेसर की। तो प्रोसेसर इसके अंदर एक्सिनोस ट्वेल्व एटी लगा है फाइव नैनोमीटर और ये प्रोसेसर ज़्यादा फास्ट है पिछले रिलीज़ किए हुए मॉडल से। मैंने इसके बेंचमार्क चेक किए थे जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहे। और इसमें सिंगल कोर के अंदर हमें 976 और मल्टी कोर के अंदर हमें 2155 बेंचमार्क देखने को मिले हैं। और ये जो मैं मॉडल इस्तेमाल कर रहा हूँ ये एट जी बी रैम वाला है, इसके अंदर सिक्स जी बी रैम भी आपको अवेलेबल मिल जाती है। Six G B RAM one twenty eight G B storage या एट जी बी रैम आप one twenty eight G B storage के अंदर भी ले सकते हो। Two fifty six G B storage वाला आपको सिक्स जी बी रैम और एट जी बी रैम के साथ भी अवेलेबल मिलता है, यानी कि फोर डिफरेंट वेरिएंट्स इसके अंदर अवेलेबल हैं। और प्रोसेसर इसका ओक्टा कोर है और ओक्टा कोर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और जो जीपीयू है माली जी सिक्सटी एट। और हम इसकी परफॉर्मेंस चेक करेंगे गेम खेल कर। तो जो गेम है वो इसमें आप एच डी में खेल सकते हो हाई पे रख के, लेकिन एच डी आर और उससे ऊपर के फीचर्स इसके अंदर अवेलेबल नहीं आएंगे। तो एच डी में इस गेम के ग्राफिक कोई इतने बुरे भी नहीं हैं। एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से आ, आपको शायद इतनी ज़्यादा ब्राइट इसकी स्क्रीन नज़र ना आए गेम के अंदर, लेकिन इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। एमोलेड फिर ज़्यादा ब्राइट नहीं होता। सो यही एक रीज़न है कि एमोलेड कुछ लोग पसंद नहीं करते क्योंकि वो ब्राइटनेस में इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता। तो ज़्यादा ब्राइट करने के लिए टेक्नोलॉजी पे काम कर रही हैं वैसे सैमसंग वाले और एलजी वाले, लेकिन वो टेक्नोलॉजी हमें फ्यूचर में कुछ सालों के बाद देखने को मिलेगी। फिल वक्त एमोलेड डिस्प्ले इस वक्त बेस्ट डिस्प्लेज में कंसिडर किया जाता है, तो अभी की टेक्नोलॉजी में एमोलेड डिस्प्ले एक बेहतर ऑप्शन है अगर आप अच्छा डिस्प्ले लेना चाह रहे हो। तो अभी इसका डिस्प्ले चेक करने के लिए मैं आपको लाइट ऑफ करके ये वीडियो दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें एमोलेड डिस्प्ले है और एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से इसकी वीडियो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। एमोलेड डिस्प्ले में जिस जगह पे स्क्रीन ब्लैक होगी, यानी कि जब ब्लैक कलर आएगा वहाँ से ये डिस्प्ले ऑफ कर देता है। तो ये खूबी है इस डिस्प्ले की। जैसा कि अभी आप देख सकते हो जहाँ जहाँ पर ब्लैक है वहाँ पर इसने डिस्प्ले को ऑफ़ कर दिया है। तो इस वजह से ये डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा मशहूर है। तो एक और चीज़ है जो कि इसमें ऐड की गई है, इससे पिछले वाले मॉडल सैमसंग के A15 में ऐड नहीं की गई, वो ये कि इसका नीचे वाला और ऊपर वाला स्पीकर दोनों ही आपको लाउड स्पीकर में आवाज़ देंगे। जैसे कि इस म्यूज़िक को मैं ऑन करके आपको चेक करवाता हूँ। तो इसको ज़्यादा लाउड करने के लिए ये जो ऊपर वाला इसका स्पीकर है, इसमें भी ये फ़ीचर ऐड किया है कि आप इससे लाउड स्पीकर के तौर पर भी इस्तेमाल कर सकते हो, यानी कि आपको दोनों तरफ से आवाज़ आएगी। लेफ़्ट साइड से ये वाले स्पीकर से आएगी अगर आप कोई वीडियो देख रहे हो या म्यूज़िक सुन रहे हो, और इस वाली साइड के स्पीकर से भी आपको आवाज़ आएगी। तो अब हम बात करते हैं इसके कैमरे की। तो कैमरे को मैंने काफ़ी टेस्ट किया है। इसके अंदर आपको जो फ्रंट कैमरा है वो थर्टीन मेगापिक्सल मिलता है। फ्रंट कैमरा थर्टीन मेगापिक्सल मिलता है। मैंने इसके ऊपर एक दो तस्वीरें बनाई हैं, आप देख सकते हो। इसके अंदर हमें कुछ और फीचर्स भी मिलते हैं, जैसे कि इसमें आपको फ़न मोड मिलता है। सैमसंग के जितने भी नए आने वाले फ़ोन्स हैं उनके अंदर ये फ़न मोड ऐड किया गया है। इसके अंदर आप स्नैपचैट के कुछ इफ़ेक्ट्स लगाकर तस्वीरें बना सकते हो। और इसके बाद जो पोर्ट्रेट मोड है उसमें आपको बैकग्राउंड ब्लर करने का भी इफ़ेक्ट दिया गया है। हालांकि ये ओरिजिनल इफ़ेक्ट नहीं होता, ये जस्ट एक सॉफ्टवेयर है जिसकी मदद से ये बैकग्राउंड को ब्लर करता है। और इसके बाद हम बैक कैमरास की बात करते हैं। बैक पे हमें तीन कैमरास मिलते हैं। 15 मेगापिक्सल इसका मेन कैमरा है और 8 मेगापिक्सल इसमें अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दिया गया है और 2 मेगापिक्सल इसमें मैक्रो कैमरा भी ऐड किया गया है। और इसके अलावा मैंने इसमें कुछ तस्वीरें भी बनाई हैं। तो ये तस्वीरें हैं इसके बैक कैमरे से ली गई हुई और ये वाली जो तस्वीर है ये अल्ट्रा वाइड एंगल से ली गई है। अब आप देखकर गैस कर सकते हैं कि इसका कैमरा कितना वाइड है। ये दोनों तस्वीरें मैंने एक ही जगह पर खड़े होकर बनाई हैं और उसके अलावा जो मेन कैमरा है उसका रिज़ल्ट अच्छा है और जो अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है उसका रिज़ल्ट इतना अच्छा नहीं है, <clears throat> लेकिन वो क्लोज शॉट अप लेने के लिए है। बाय the way दोनों कैमराज अपनी जगह पे ठीक हैं, क्योंकि अल्ट्रा वाइड एंगल के अंदर इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलता जितना अच्छा रिज़ल्ट मेन कैमरे के ऊपर मिलता है। अगर आप वीडियो बना रहे हो तो आप इसमें फोर के थर्टी एफ पी एस पे वीडियो बना सकते हो एच डी आर के अंदर। और अगर आप इसमें अल्ट्रा वाइड एंगल के ऊपर वीडियो बना रहे हो तो अल्ट्रा वाइड एंगल के ऊपर वीडियो बनाकर आप इसे शिफ्ट कर सकते हो मेन कैमरा के ऊपर, लेकिन आप अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरे को जूम नहीं कर सकते, जूम किए बिना आपको शिफ्ट करना पड़ता है। और इसके अलावा इसमें हमें ऑटो स्टेबलाइजेशन का भी ऑप्शन मिलता है और ये मैं जूम करके वीडियो बना रहा हूँ, आप देख सकते हैं मैक्सिमम इसका टेन एक्स तक जूम होता है। मैं अपने हाथ को हिला रहा हूँ तो ये बहुत ही स्मूथली चल रहा है। तो ये फीचर इन्होंने पिछले ए फिफ्टीन वाले मॉडल में ऐड नहीं किया था, लेकिन इस वाले मॉडल में इन्होंने ये ऐड किया है। उसके बाद हमें दो मेगापिक्सल मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है और इसके अलावा हमें नाइट शिफ्ट का फीचर भी देखने को मिलता है, जो कि आप तस्वीरें बनाने के लिए ही इस्तेमाल कर सकते हो। और इस फीचर के अंदर भी आप अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा भी चूज़ कर सकते हो और टेलीपोर्ट में भी आप शिफ्ट हो सकते हो। मैक्सिमम इसका टेन एक्स तक जूम होता है। बाकी जो बात रही इसके नाइट कैमरा की, नाइट मोड की, नाइट मोड के अंदर मैंने दो पिक्चर्स बनाई थी। वेल, एक मैंने स्टैंडर्ड मोड में बनाई थी, एक नाइट मोड में बनाई थी और मुझे इन दोनों में कोई फ़र्क देखने को नहीं मिला। नाइट मोड ने पिक्चर को बनाने में दो सेकंड्स लिए थे और स्टैंडर्ड मोड ने फ़ौरन तस्वीर खींच ली थी। और मुझे लगता है कि नाइट मोड का जो फीचर है वो इन्होंने फॉर्मेलिटी पूरी करने के लिए ऐड किया है। मैंने इसे बहुत ज़्यादा लो लाइट में भी टेस्ट करने की कोशिश की, लेकिन ये फीचर बिल्कुल उसी तरह से काम करता है जिस तरह से इसका स्टैंडर्ड कैमरा काम करता है। तो इसके अलावा जो कलर्स हैं वो हमें सेम ही मिलते हैं जो कि फिफ्टीन के अंदर अवेलेबल थे, brave black, personality yellow, fantasy blue और ऑप्टिमिस्टिक ब्लू। और अभी ये जो फ़ोन मेरे पास है ये पर्सनैलिटी ब्लू है और पर्सनैलिटी ब्लू को आप वाइट फ़ोन कंसीडर कर सकते हो और ब्रेव ब्लैक को आप ब्लैक फ़ोन कंसीडर कर सकते हो। उसके बाद एक येलो है और एक एक्चुअली में जो ब्लू कलर है वो इसके अंदर हमें मिलता है। ये ब्लू टाइप का तो है लेकिन ये वाइट ज़्यादा लगता है ब्लू से। बाकी अगर फ़ोन की प्राइस की बात की जाए, जो वेरिएंट मेरे पास है आठ G B RAM two fifty six G B storage वाला, इसकी जो प्राइस है वो नाइन्टी वन थाउजेंड है। पी टी ए अप्रूव्ड की अगर आप पाकिस्तान में इसे बॉक्स पैक परचेज़ करते हो। तो ये था हमारा इस फ़ोन के बारे में रिव्यू और मैं इस फ़ोन के बारे में कोई पर्सनल ओपिनियन इस वीडियो में नहीं दूंगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये फीचर्स कैसे लगे जो इस फ़ोन के अंदर हमें मिले हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो इसी के साथ अब मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तो अपना ख्याल रखिएगा।